हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है सौरभ और मेरे YouTube channel Saurabh study material में आप सभी का स्वागत है। तो जो है अब हम 12th क्लास की केमिस्ट्री को आगे करने वाले हैं, ठीक है ना। उसमें हमने सब कुछ पढ़ लिया है कि एकक कोष्ठिका क्या है, संकुलन क्षमता क्या है, ठीक है। उसका फॉर्मूला भी पढ़ लिया था हमने। एससीसी के लिए निकाली थी, बीसीसी के लिए निकाली थी, एफसीसी के लिए निकाली थी, ठीक है ना। अब हमें निकालना है एकक कोष्ठिका की विमा संबंधी गणना, ठीक है। इसका मतलब है कि जो एकक कोष्ठिका होती है उसका जो विमा संबंधी गणना जो हम करते हैं तो उसका एक फॉर्मूला आता है, ठीक है, घनत्व। घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है? बेसिकली घनत्व का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान बट्टे आयतन, द्रव्यमान बट्टे आयतन। घनत्व का सिंपल फॉर्मूला होता है द्रव्यमान बट्टे आयतन, ओके। अब देखो, जब हमने निकाली थी, क्या निकाली थी? S C C, B C C और एफ सी सी, ठीक है ना। ये हमें, ये हमारी क्या थी? एकक कोष्ठिकाएं थी जिनकी हमें प्रभावी कणों की संख्या हमने खुद से निकाली थी, ठीक है ना। इस एफ सी सी की, एस सी सी की आई थी वन, बी सी सी की आई थी टू और इसकी आई थी फोर, ठीक है ना। मतलब एस सी सी के क्या था कि कौन से कण का कितना योगदान उसके अंदर है, उस हिसाब से हमने प्रभावी कणों की संख्या निकाली थी, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है, अब हम इसमें बनाते हैं एक, जब ये कह रहा है ना विमा संबंधी गणना करनी है तो हम क्या करेंगे कि हम एक एकक कोष्ठिका बनाएंगे। हम इधर ना एकक कोष्ठिका बनाते हैं पहले, ये हमने एकक कोष्ठिका बनाई, ठीक है, इस पर कर्ण रख दिए, ओके। अब हमें कुछ नहीं है, सिंपल एस सी सी मान रहे हैं हम इसे, ठीक है ना। तो हमने ये एस सी सी मानी। अब इसके अंदर हमें ये बताना है कि द्रव्यमान कितना होता है इसके अंदर और कितना इसका आयतन होता है एफ सी सी के अंदर, S C C, B C C, F C C, इसके अंदर चेक करेंगे। उस चेक करने से पहले उसके लिए एक फॉर्मूला निकालना पड़ता है जिससे हम उस फॉर्मूले को लगा के इसमें उसका द्रव्यमान आयतन पता कर लेते हैं, ठीक है। तो ये होता है हमारा घनत्व का फॉर्मूला, सॉरी ये होता है हमारा घनत्व का, ठीक है। और इसकी एक विमाएं, विमा संबंधी गणना होती है तो इसकी सारी जो विमाएं होती हैं वो एक समान होती हैं, ठीक है। इस वजह से जब हम किसी, तो सबसे अब पहले हम घनत्व का लिखेंगे। सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या था हमारा घनत्व। अब इसको जब एकक कोष्ठिका से रिलेट करेंगे तो ये आएगा हमें, ऐसे लिखेंगे हम एकक कोष्ठिका का और एकक कोष्ठिका का आयतन। ओके, ये मैंने इससे इसको रिलेट कर दिया। देखो इससे क्या कुछ रिलेट नहीं करा है, बस हम जिसके लिए निकाल रहे हैं उसके अंदर हमने ये फिट कर दिया। देखो घनत्व का सिंपल फॉर्मूला होता है द्रव्यमान बटे आयतन। अगर हम इसमें निकाल रहे हैं तो इसका हो जाएगा एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान सिंपल और एकक कोष्ठिका का आयतन, ठीक है, उससे निकलेगा, ठीक है। तो चलो एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान निकालते हैं। सबसे पहले एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान मैं साइड में करता हूँ, ठीक है। इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, प्रभावी कणों की संख्या, कणों की प्रभावी संख्या इंटू एक कण का द्रव्यमान, कणों की प्रभावी संख्या। अब देखो इसके अंदर क्या है, कणों की प्रभावी कण, जो कणों की प्रभावी संख्या जो होती है, ठीक है ना, इसे हम जेड से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, नो डाउट, ओके। अब इसमें क्या करना है, कणों की प्रभावी संख्या कहाँ से पता चलेगी, वो हमें यहाँ से पता चल जाएगी। देखो हमें जो है बस क्या है, हमें सबकी प्रभावी कणों की संख्या पता होता है, ठीक है ना, वो मैंने तुम्हें पहले ही लिखवा दिया है इस वजह से, ठीक है ना, एस सी सी की वन, बी सी सी की टू और एफ सी सी की फोर, ठीक है, ये मैंने पहले लिखवा दिया है। तो इसको क्या कहते हैं हम, जेड इंटू लिखेंगे एक कण का द्रव्यमान। अब एक कण का द्रव्यमान देखो, एक कण का जो द्रव्यमान होता है वो अवोगाद्रो संख्या होती है, जो कि जिसकी वैल्यू होती है six point zero two into ten to की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है ना, ये होती है। इसको क्या करते हैं हम, एन ए से प्रदर्शित करते हैं। किसको, ये ना, ये उसमें नहीं लिख रहा है, मल्टीप्लाई में नहीं है ये, इसको कहते हैं हम एन ए, ठीक है, six point zero two into ten to power twenty three को कहते हैं हम एन ए, ठीक है। अब एन ए क्या होता है, एन ए होता है <clears throat> molar द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान, ठीक है, ये होता है मोलर द्रव्यमान, ठीक है। अब इसको किससे प्रदर्शित करते हैं हम, इसको करते हैं एम से, ठीक है, ओके, नो डाउट, ओके। ये हो गया हमारा मोलर द्रव्यमान। देखो ये होता है मोलर द्रव्यमान, ये होती है हमारी आवोगाद्रो संख्या। अब आवोगाद्रो संख्या जो होती है one point six, one point zero two into ten to power twenty three, ये जो होता है हमारा ट्वेंटी थ्री, ये जो होता है हमारा आवोगाद्रो संख्या, मतलब कणों का जो द्रव्यमान है, इतने कणों का द्रव्यमान जो होता है हमारा, वो किस क्या होता है हमारा मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान होता है वो, ठीक है। ये होता है हमारा मोलर द्रव्यमान। अब इसको क्या करते हैं हम, देखो जब एक पेन की कीमत पाँच रुपये है तो ठीक है ना, और उसी हिसाब से हम पाँच पेनों की लगे तो वो हो जाएगा हमारा पच्चीस बट्टे पाँच, ओके। तो इसमें क्या होगा, अगर हम एक कण के लिए निकालेंगे मानो तो जाएगा हमारा एम अपॉन एन ए, मतलब मोलर द्रव्यमान बट्टे आवोगाद्रो संख्या, ये हो जाएगा एक कण के लिए, ठीक है, उसी हिसाब से कर रहा हूँ मैं, ओके। ये हमारा इतना निकल के आ गया, क्या आया था हमारा, ये एक कण का द्रव्यमान निकल के आया था हमारा M N to N A, ठीक है। अब इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ये तो हमारे जेड था ही, और ये हो जाएगा हमारा एम अपॉन एन ए, ये हमारा यहाँ से आ गया था, मतलब इसकी जो वो आई थी एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान हमारा ये आ गया। अब निकालेंगे हम एकक कोष्ठिका का आयतन। अब एकक कोष्ठिका मैंने यहाँ पे बना देता हूँ छोटी सी, वैसे ही ये हमारी एकक कोष्ठिका रही, ठीक है। अब एकक कोष्ठिका की क्या आय, जो एकक कोष्ठिका का आयतन जो होता है वो होता है, एकक कोष्ठिका क्या पढ़ रहे हैं हम, घन के रूप में पढ़ रहे हैं, तो घन का आयतन क्या होता है, भुजा का क्यू, तो भुजा क्या है हमारी ए ए ए, तो वो हो जाएगी हमारी ए की क्यू, ये हो गया हमारा। अब देखो ये हो जाएगी हमारी ए की क्यू। अब हम इसको इसमें लगाते हैं, देखो एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान निकलते हैं, एकक कोष्ठिका का द्रव्यमान लिखते हैं तो यहाँ से आएगा Z into M upon N A और अपॉन ए क्यू। अब ये ऊपर जाएगा, ठीक है, अब इसका ऊपर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा, यहाँ से निकलेगा Z into M A upon N A A Q, ये आ जाएगा हमारे डी बराबर, क्या आएगा ये डी बराबर, घनत्व को डी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। ये हमारा निकल के आ गया। अब मैं समझाऊंगा इसमें कौन क्या चीज़ है, ठीक है। जेड क्या आती है हमारी, जेड थी हमारी प्रभावी कणों की संख्या, ठीक है। एम क्या था हमारा, मोलर द्रव्यमान, इजीली, ठीक है। एन ए क्या आती है हमारी, एन ए हमारी आवोगाद्रो संख्या जिसकी वैल्यू फिक्स है six point zero two into ten to power twenty three, ठीक है। अब ए क्या है हमारी, ए की क्यू वो है जो भुजा का क्यू है, जो हमें यहाँ से ए मतलब <clears throat> एक कोष्ठिका का आयतन जो होता है, मतलब घन का जो आयतन होता है वो इतना होता है, ये हमें दी हुई होगी। ये क्या होता है हमारा, भुजा की क्यू, ऐसे करके। तो कौन क्या है इसमें हमने बता दिया कैसे कैसी चीज़ आई है, वो हमने शुरू से पढ़ ली है, ठीक है। अब देखो, अब मान के चलो इससे हमारे न्यूमेरिकल होंगे सॉल्व, ठीक है ना। अगर किसी में हमें किसी का घनत्व पूछ रहा है, इसका घनत्व पूछ रहा है, तो उसके अंदर वैल्यू दी हुई होंगी, ठीक है ना। ये हमें दे रखा होगा, प्रभावी कणों की संख्या दे रखी होगी, जिसकी निकालनी है उस हिसाब से। अगर एस सी सी के द्रव्यमान निकालना है, ठीक है ना, जिसका मतलब एस सी सी का घनत्व निकालना है, तो हमें एस सी सी का उसमें दे रखा होगा, जिसके हिसाब से हमें खुद ही अपने हिसाब से एस सी सी के जितने भी प्रभावी कणों की संख्या वन होती है तो उस हिसाब से हमें वन लिख देना है। मोलर द्रव्यमान दिया होगा उसमें, और एन ए हमें पता ही होता है, वो वैल्यू फिक्स होती है। और देखो विमा भी हमें उसमें दी हुई होगी, ठीक है ना। सिंपली हम सॉल्व करेंगे और आ जाएगा हमारा काम खत्म। देखो मैं सारे जो है जो चैप्टर थोड़ा हो जाएगा पूरा कंप्लीट, उसके बाद मैं इसके बाद भी जो चैप्टर के क्वेश्चन आंसर है वो मैं कराऊंगा, ठीक है ना। तो देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, वीडियो अच्छी लगी हो तो। तो आज का हमारा ये टॉपिक था, ठीक है, आज का हमारा इतना टॉपिक था। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल नहीं जाना है, ठीक है ना। और भाई देखो वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक ज़रूर करके जाओ, ठीक है ना। मैं ये नहीं कह रहा मुझे अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक मत करो, शेयर मत करो, ठीक है ना। अगर आपको बेकार वीडियो थोड़ी सी भी लग रही है ना तो कमेंट में बताओ और डिसलाइक मार दो, नो टेंशन, ठीक है ना। बस बताओ तो सही भाई, उससे थोड़ा हमें पता चलेगा और उससे हम अपनी जो है क्या गलती है उसमें सुधार करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।